हिंदू धर्म में गणपति सर्वशक्तिमान और बुद्धि के देवता के रूप में पूजित किए जाते हैं। उन्हें सर्वाधिक प्रसन्न करने वाले और सर्वाधिक पूज्य माने जाते हैं। गणेश जी की महिमा को व्यक्त करते हुए यह कहा जा सकता है कि उनके पूजन के बिना किसी भी कार्य की शुरुआत नहीं होती। मनुष्य जब भी कोई नया कार्य आरंभ करता है तो उसे पहले गणेश जी का पूजन करके ही प्रारंभ किया जाता है। उनकी पूजा से कार्यों में सफलता और मंगल प्राप्त होती है। गणेश जी को विघ्नहर्ता भी कहा जाता है, क्योंकि उन्हें किसी भी कार्य में आने वाली किसी भी बाधा को दूर करने की शक्ति प्राप्त है। इसलिए उनके बिना किसी भी कार्य की शुरुआत नहीं होती। गणेश जी का एक प्रमुख संदेश है धैर्य और समर्थता का। उनके साकार विग्रह में हाथी के मुख को इंसान के धड़ पर संयुक्त किया गया है, जो उनकी बुद्धि, धैर्य और गंभीरता को प्रतिनिधित्व करता है। हाथी की तरह हमें भी अपने कामों में धैर्य और समर्थता से कदम रखना चाहिए। उनके नेत्रों का अपना महत्व है, जो हमें धैर्य से और गहराई से सभी बातों को देखने की शिक्षा देते हैं। उनके लंबे और मोटे पेट का संदेश है कि हमें सभी जानकारियां और अनुभवों को धारण करने की आवश्यकता है। इसके बिना हम सफलता की ओर नहीं बढ़ सकते। गणेश जी के एक दंत स्वरूप का महत्वपूर्ण संदेश है एकता का। वे हमें एकता की महत्वता सिखाते हैं और यह बताते हैं कि एकता के बिना कोई भी समाज या संगठन सफल नहीं हो सकता। गणेश जी की पूजा के बिना कोई भी कार्य शुरू नहीं होता। उनके बिना कोई भी कार्य सफल नहीं हो सकता। इसलिए हमें अपने कार्यों की शुरुआत में सदैव उन्हें याद रखना चाहिए। उनके पूजन से हमें कार्यों में सफलता प्राप्त होती है।